दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों एक अपडेट आज आई है। जैसा कि आप जानते हैं कि अब यहां पर जो है दो साल का b.ed धीरे धीरे बंद होने वाला है और 2030 के बाद आपको चार साल का जो b.ed है वही बस मान्य होगा। इस तरह की अपडेट आपने पहले भी सुनी होगी। और यहां पर जो अभी दो साल का b.ed है उसको कन्वर्ट करने की भी जो है एक प्रपोजल आई है और उसका उसके लिए मौका मिला है। जो मौका मिला है आपको 26 तक, 26 मार्च तक मौका मिला है। और जिनका नॉर्मल b.ed है उनको क्या परेशानी हो सकती है और क्यों जो कन्वर्ट हो रहा है विद्यालय जो बीए नॉर्मली b.ed को जो बीए b.ed या बीएससी b.ed में कन्वर्ट करने की बात चल रही है वो क्यों चल रही है? क्योंकि जो न्यूज है उस हिसाब से अगर आप समझें कि 2030 के बाद चार वर्षीय b.ed वाले ही शिक्षक बन पाएंगे। इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना कि अगर 2030 के बाद जो वैकेंसी निकलती है उसमें जो दो साल का b.ed वाले हैं वो शिक्षक नहीं बन पाएंगे, इसका यही मतलब निकलता है। और 2030 के बाद हालांकि वो उस समय पर और अच्छे से पता चलेगा या इस पर और डिटेल नोटिस हो, लेकिन यहां से ये बात क्लियर है कि अब वो ये चाह रहे हैं कि जो चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स है जिसमें लिखा है देखिए कि नई शिक्षा नीति के तहत 2030 के बाद चार वर्षीय b.ed कोर्स वाले ही शिक्षक बनने के लिए अनिवार्य अर्हता होगी। इस लाइन से तो यही क्लियर है कि 2030 के बाद जो पुराना वाला b.ed है वो मान्य नहीं रहेगा। नॉर्मली क्या होता है कि जब कोई नई व्यवस्था आती है तो उस दिन के बाद से वो नई व्यवस्था लगती है, लेकिन पुरानी जो डिग्री रहती है वो मान्य रह जाती है। लेकिन क्योंकि यहां पर नया करिकुलम तैयार करने की बात हो रही है और उस नए करिकुलम के हिसाब से नई ट्रेनिंग टीचर को देने की बात हो रही है और वही टीचर काबिल हो पाएंगे उनको पढ़ाने के लिए, तो इसलिए यहां लिखा हुआ है कि नई शिक्षा नीति के तहत 2030 के बाद चार वर्षीय b.ed कोर्स ही शिक्षक बनने के लिए अनिवार्य अर्हता होगी। चार वर्षीय b.Ed integrated course pilot project के तहत देश भर में कई जो है राष्ट्रीय राज्य स्तरीय स्थान में शुरू किया गया है। नई शिक्षा नीति के तहत आगे अब स्कूलों में पढ़ाई होगी, तो मतलब जो नई शिक्षा नीति पे ट्रेंड टीचर होंगे वही पढ़ाएंगे। इसका मतलब यही है कि जो नॉर्मल b.ed वाले हैं वो 2030 तक नौकरी ले लें, उसके बाद अगर लेना है तो उनको ये चार वर्षीय वाला करना पड़ेगा। या उसी का एक ऑप्शन दिया गया है, देखिए क्या है। आ, पहले तो यहां पर हो गया कि जो शिक्षक जो संस्थान मान्यता लेंगे उनको वो करिकुलम फॉलो करना पड़ेगा और वो करिकुलम से जो पढ़ेंगे वही 2030 के बाद टीचर बन पाएंगे, है ना। ये नॉर्मल करिकुलम वाले नहीं बन पाएंगे। तो उसके लिए एक मौका भी दिया गया है कि दो साल के b.ed को चार साल के कोर्स में बदल सकते हैं कॉलेज। जो कॉलेज है उसके लिए है कि b.ed की पढ़ाई कराने वाले ऐसे संस्थान जो दो वर्षीय b.ed कोर्स को चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए वे एनसीटी में आवेदन कर सकते हैं 26 मार्च तक। तो अभी भी जो नॉर्मल b.ed चल रहा है जिनका, उसको वो चार वर्ष में बदल सकते हैं, है ना।
चार वर्षीय इंटीग्रेटेड b.Ed कोर्स में बीए b.Ed बीएससी b.Ed शामिल है। चार वर्षीय b.Ed कोर्स की मान्यता लेने के लिए यह जरूरी है कि जो सिर्फ b.Ed करा रहे हैं करा रहे थे जो कॉलेज, उनमें बीए और बीएससी में से किसी एक विषय की पूरी पढ़ाई के लिए जरूरी शिक्षक और संसाधन की व्यवस्था उनके अंदर रहे, तभी एनसीटीई के द्वारा उन्हें नामांकन की मान्यता दी जाएगी और एनसीटीई की टीम मान्यता से पहले कॉलेज विजिट करेगी और तब मान्यता प्रदान की जाएगी। मतलब अगर अभी वाला जो कोर्स चाह रहे हैं कि वो उनको आगे अभी वैलिड रहे, तो निश्चित रूप से उनको वो इसको कॉलेज को अप्रूवल लेना पड़ेगा, तब जाके वो दो वर्ष वाला चार वर्ष में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर वो मान्यता रहेगी। तो मेरा यहाँ पर एक सजेशन आप लोगों को ये है दोस्तों कि अब आगे जो b.Ed करना चाह रहे हैं, आप कोशिश करिए कि ऐसे विद्यालय में एडमिशन लें जहां पर कि चार वर्षीय इंटीग्रेटेड b.Ed हो रहा हो, है ना। इस ऐसे जगह पर एडमिशन लें, खास करके जो लोग ट्वेल्थ किए हुए हैं उसके बाद अगर आप b.Ed करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये एक है, क्योंकि आगे अगर इस तरह की अगर आप रूल देखते हैं कि 2030 के बाद अब जो पुराने b.Ed हैं उनको नहीं बैठाया जाएगा, जो इंटीग्रेटेड b.Ed किए हैं सिर्फ वही दे पाएंगे क्योंकि वही नए करिकुलम पर ट्रेंड है। तो ऐसे में जो अभी वाले b.Ed है उसको लिमिटेड हो जाएगा कि आप वहीं तक टीचर बन सकते हैं, 2030 के बाद नहीं बन सकते। तो हालांकि 2030 में भी अभी कुछ साल है, लेकिन वैकेंसी का पता नहीं है, इसलिए अगर आप अब आप b.Ed जो कर रहे हैं वो निश्चित रूप से यहाँ पर कुछ न कुछ यहाँ पर उसमें जो है आपके लिए लाइफ टाइम अब कोई दिक्कत ना हो, इसलिए आप चार वर्ष का इंटीग्रेटेड ही करें, ये मेरा सुझाव है। और मेरा सरकार से भी ये निवेदन है कि जो लोग पहले b.Ed कर लिए हैं, अगर आप 2030 के बाद इनको सच में मान्यता नहीं देंगे तो उनके साथ कुछ ऐसा कोर्स जोड़ दीजिए, ब्रिज कोर्स टाइप का या कुछ कोर्स, जिससे कि उनको मान्यता मिल जाए आगे। मान लीजिए कोई पांच साल पहले b.Ed किया हुआ है, उसको नौकरी नहीं मिली है, तीन साल पहले किया है, तो उनके साथ क्या होगा, क्योंकि उनकी तो उसमें नहीं, अब वो फिर से चार साल का इंटीग्रेटेड करे तो उनको कुछ ऐसा ब्रिज कोर्स अटैच कर दिया जाए जिससे कि वो जो नया करिकुलम आप बोल रहे हैं उससे उनको वो रूबरू हो जाए और वो आगे भी पढ़ाने के लायक हो जाए, जो एनईपी का बेस्ट पैटर्न है। अब इस पर जो कुछ भी अपडेट आएगा बताएंगे, लेकिन ये एक दोस्तों एक ये चिंतन वाला विषय है कि 2030 तक अगर आपकी नौकरी लग जाती है तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद चार वर्ष वाले को ही नौकरी लगेगी, उसके बाद वही शिक्षक बन पाएंगे। तो ये चीज है। आपका इस पर क्या ख्याल है, आपका क्या अपडेट है, आप जरूर कमेंट में बताइए। बाकी आप लोग अभी फिलहाल जितने भी एग्जाम्स हैं उसकी तैयारी करिए। Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर और पीडब्ल्यू के ऐप पर लगातार हम लोग क्लासेस दे रहे हैं। पीडब्ल्यू के ऐप पर सभी बैचेस पर 85% का डिस्काउंट भी है 10 मार्च तक, उसको भी आप अवेल कर सकते हैं। बाकी इस पॉइंट पर आप अपनी टिप्पणी जरूर करिएगा। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।